एशिया कब 2023 के मैचों की टाइमिंग का हुआ एलान एशिया कब 2023 की शुरुवात 30 अगस से हो रही है और इससे पहले इस बात की जानकारी सामने आ गई है की इस एशिया टॉर्नामेंट के मैचों की टाइमिंग क्या होगी पाकिस्तान और श्रीलंका में हाइब्रीड मोडल पर आयोजित होने वाले इस टॉर्नामेंट के ब्रोड कास्टर ने खुलासा किया है की मैचों की टाइमिंग एक ही होगी पहले तीन अलग-अलग टाइमिंग के साथ मैचों की शुरू होने की संभावना थी लेकिन अब नई टाइमिंग सामने आ गई है इस बार एशिया कप वन डे फॉर्मेट में खेला जाना है क्यूंके अक्तूबर नवेंबर में वन डे फॉर्मेट ही विश्व कप खेला जाएगा इस बीच इस्टार इस्पोर्ट्स ने मैचों की टाइमिंग फाइनल की है और बताया है की एशिया कप के सभी तेरा मुकाबलों की शुरुवात श्री लंका के समय के अनुसार दोपहर तीन बजे से होगी भारत और श्री लंका के टाइम जोन में कोई अन्तर नहीं है क्यूंके दोनों एक ही टाइम जोन से चलते है तो भारत में भी मैच तीन बजे से ही शुरू होगा भारते टीम का पहला मुकाबला इस टॉर्नामेंट में 2 सितंबर को पाकिस्तान के खिलाफ है जबकि दूसरा लिग मैच नेपाल से 4 सितंबर को होना है भारत के दोनों लिग मैच श्री लंका के केंडी में खेले जाएगे इसके बाद सूपर 4 के मैच भारत को 10 सितंबर, 12 सितंबर और 15 सितंबर को खेलने होगे ये तभी संबव होगा जब भारत की टीम कम से कम एक मैच में अच्छे अंतर से जीत हासिल करे क्रिकेट की टॉप खबर हर रोज देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए